Hello Friends Mai Pradeep स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel online Submit में। दोस्तों, आज के video में बात करने वाले हैं इंटर पास स्कॉलरशिप, यानी कि इंटर में जो भी 2022 में बालक या बालिका पास हुए हैं उन लोगों को बिहार सरकार के तरफ से ई कल्याण के वेबसाइट से दस हज़ार रुपया प्रोत्साहन राशि मिलता है। बहुत लोग दोस्तों यहाँ पर वेट कर रहे थे कि कब से ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कहाँ से आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पूरी video यहाँ पर ध्यान से देखिएगा और video को लास्ट तक देखिएगा। आज का video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो मैं यहाँ पर मोबाइल से ही बताने वाला हूँ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, मैं मोबाइल के स्क्रीन में गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। जो भी गूगल होता है, गूगल से हमको डिमांड करके उस वेबसाइट पर जाना है और पूरी चीज़ बताने वाला है कि कब से कब तक आवेदन होगा, क्या होगा, कहाँ से लिंक है ई कल्याण का वेबसाइट से, कहाँ से रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद फॉर्म को कैसे भरना है, पूरी जानकारी के साथ ये आपके लिए video लाया हूँ। तो चलिए हमारे video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर देखिए गूगल को टाइप कर लेते हैं। चलिए अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ जाइएगा और जैसे जैसे टाइप कर रहा हूँ वैसे वैसे आप लोग भी टाइप कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर गूगल पे टाइप कर रहा हूँ Online Submit. Submit में याद रहे कि आपको डबल टी टाइप करना है दोस्तों। चलिए मैं यहाँ पर Online Submit, Submit में डबल टी टाइप करके सर्च पे क्लिक कर लिया हूँ। उसके बाद जो पहला वाला वेबसाइट दिखा रहा है इस पे हमको क्लिक कर देना है। जैसे ही हमने यहाँ पर क्लिक किया Online Submit डॉट कॉम, आप देख सकते हैं ऊपर में यहाँ पर रेड कलर शो कर रहा है, सबमिट में डबल टी, नीचे में भी दिखा रहा है Online Submit डॉट कॉम। तो दोस्तों यहाँ पर नीचे आ जाएंगे, नीचे देखिए यहाँ पर जैसे ही आएंगे ये फुल स्क्रीन में नहीं खुल पा रहा है। तो ऊपर में जो यहाँ पर बैटरी का दिखा रहा है सड़सठ परसेंट, उसके नीचे थ्री डॉट का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ पर डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे ताकि ये फुल स्क्रीन में यहाँ पर खुल जाए। तो चलिए मैं इस वेबसाइट पर आ गया हूँ Online Submit डॉट कॉम। तो आप लोग देख सकते हैं सबमिट में डबल टी है। तो डायरेक्टली मैं इस वेबसाइट के नीचे डायरेक्टली हम क्या करते हैं, नीचे चला आता हूँ। दोस्तों सबसे ऊपर मैं एक बात बता दूं कि यहाँ पर देखिए ग्रेजुएशन का पास का स्कॉलरशिप जो भी पचास हज़ार रुपये मिल रहे हैं, इंटर में भी यहाँ पर दिया गया है, मैट्रिक का भी दिया गया है। यहाँ से भी आप उस वेबसाइट पर क्लिक करके जा सकते हैं इस वेबसाइट पे। तो मैं एक डायरेक्ट कैटेगरी से बताते हैं तो आपको, ताकि आपको आसानी होगी। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं results, admit card, related job है, इसका कैटेगरी बनाया गया है। उसी तरीके से स्कॉलरशिप का एक कैटेगरी बनाया गया है। मैं डायरेक्टली यहाँ पर नीचे जाता हूँ, यहाँ पर नीचे देखिए यहाँ पर लेफ्ट साइड में यहाँ पर स्कॉलरशिप का यहाँ पर कैटेगरी बनाया गया है, आप लोग देख सकते हैं स्कॉलरशिप।
अब देखिए पहला वाला है बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप, दूसरा है यहाँ पर मुख्यमंत्री यहाँ पर स्नातक प्रोत्साहन योजना, ये तो ग्रेजुएशन के लिए हो गया। दूसरा यहाँ पर मुख्यमंत्री बालक टेन प्लस टू प्रोत्साहन, यही इंटर के लिए आवेदन है दोस्तों, और नीचे में यहाँ पर टेंथ पास के लिए है। तो देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर ऑप्शन है मुख्यमंत्री बालक बालिका टेंथ प्लस टू प्रोत्साहन योजना, इस पर हमको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं उस पर क्लिक कर दिया हूँ, मुख्यमंत्री बालक बालिका टेन प्लस टू जो भी इंटर में पास हुए हैं बालक बालिका। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर में जो भी बालक बालिका यहाँ पर नहीं होगा, केवल बालिका के लिए इंटर में आपको पैसे दिए जाते हैं। मैट्रिक में बालक बालिका दोनों के लिए दिया जाता है और ग्रेजुएशन में भी केवल बालिका का दिया जाता है। कहने का मतलब मैट्रिक में लड़का और लड़की दोनों को प्रोत्साहन राशि दस हज़ार रुपये मिलता है। उसके बाद इंटर में केवल बालिका यानी कि केवल लड़कियों लोग को प्रोत्साहन राशि दस हज़ार रुपये मिलता है और जो ग्रेजुएशन में मिलता है पचास हज़ार रुपया वो केवल बालिका यानी कि लड़की लोग को ही दिया जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मुख्यमंत्री बालिका टेन प्लस टू प्रोत्साहन योजना 2022 के लिए आवेदन करें, यहाँ पर खुल चुका है, पोस्ट डेट भी दिया गया है। डायरेक्टली हम क्या करते हैं, सबसे नीचे आ जाते हैं। चलिए नीचे आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन करने का लिंक यहाँ पर दे दिया गया है, रजिस्ट्रेशन करने का लिंक है। पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद लॉगिन करके फॉर्म को भर लेंगे। पेमेंट स्टेटस, पेमेंट स्टेटस भी यहाँ पर क्लिक here करके देख सकते हैं कि मेरा पैसा आया कि नहीं। डिस्ट्रिक्ट वाइज स्टूडेंट का यहाँ पर लिस्ट भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर बता दें कि जैसे ही यहाँ पर अभी रजिस्ट्रेशन करेंगे, अभी आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा। अब रही बात कि आखिर ये आवेदन हम कब से कर सकते हैं और कब से कब तक कर सकते हैं, ये आपको मायने रखता है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले उस बात को जान लेते हैं। तो मैं ऊपर चलता हूँ, यहाँ पर ऊपर आते हैं। सबसे पहले इस वेबसाइट पर एक बार जाकर आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं कहीं नहीं जाता हूँ, मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर चला आता हूँ। ई कल्याण का मेन वेबसाइट है। ई कल्याण कहने का मतलब ई कल्याण का जो मेन वेबसाइट होता है जिसके माध्यम से आपको प्रोत्साहन राशि जो भी होता है वो आपको दिया जाता है। मैट्रिक इंटर ग्रेजुएशन में ई कल्याण के वेबसाइट से ही आपको फॉर्म भरा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 2019-22 के लिए आवेदन करें, इंटर का भी 2020 21 19 दिया है, आप लोग देख सकते हैं 2019 20 21, लेकिन 22 21 में कहीं भी अपडेट नहीं दिखा रहा है। कहने का मतलब ये कब से आवेदन शुरू होगा वो चीज़ मैं जान लेता हूँ। सबसे पहले मैं इसको बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद डायरेक्टली मैं नीचे आ जाता हूँ। यहाँ पर चलिए मैं नीचे आ जाता हूँ, नीचे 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 आप लोगों के सामने लाइव दिखा रहा हूँ दोस्तों। देखिए यहाँ पर पोस्ट डेट, यहाँ पर देखिए कुछ डेट दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी पहले बता देता हूँ। एप्लीकेशन फ़ी किसी का भी एक भी रुपया नहीं लगने वाला, जीरो रुपया है। आप लोग फ्री में अपना फॉर्म को भर सकते हैं।
बहुत जल्द हमारा video अवेलेबल होगा जिसके माध्यम से आप अपना देखकर फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन स्टार्टिंग, देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स दिए गए हैं, यही मेन महत्वपूर्ण मायने रखता है। एप्लीकेशन स्टार्टिंग यहाँ पर शून्य दिखा रहा है, इसका मतलब कि अभी आपका आवेदन में रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है और लॉगिन करके फॉर्म को भरा नहीं जा रहा है। शून्य का मतलब ये आपको एप्लीकेशन दिसंबर में एक्टिवेट कर दिया जाएगा, दिसंबर में आपको डेट दे दिया जाएगा कि इस दिन से आवेदन शुरू होगा। तो दोस्तों अब रही बात कि, कि आप लोग को कैसे पता चलेगा कि मेरा आवेदन शुरू हुआ कि नहीं, तो जैसे मैं बताया कि scholarship category online submit dot com type करके आ जानी है और इस पे इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेनी है। सबसे पहले दो दिन पहले ही इसका डेट जारी हो जाएगा, उसके बाद आप अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है, यहाँ पर आवेदन करने की कोई अंतिम तिथि निर्धारित नहीं होता है, बस आपको जिस दिन से यहाँ पर फॉर्म भराएगा उस दिन से आपको फॉर्म को पूरी तरीके से फिलअप कर लेना है। ये लड़कियों के लिए केवल फॉर्म होता है दोस्तों, जो इंटर में पास करती है बालिका, उन लोगों के लिए आवेदन होता है। तो इस तरीके से आप अपना नीचे जाकर जैसे ही वहाँ पर डेट जारी होगा तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का भी लिंक खुल जाएगा और साथ में लॉगिन का भी लिंक खुल जाएगा। या दोस्तों Official Website पर ई कल्याण के वेबसाइट पर जाकर भी आप फॉर्म को भर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये video आप लोगों के लिए, सभी के लिए बहुत ही यूजफुल रहा होगा। video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और अपने सारे फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें। बहुत लोग भ्रम में बैठे हुए हैं कि मेरा आवेदन शुरू हो गया, हो गया, हो गया, लेकिन मुझे ये video बनाना पड़ा कि नहीं, आपका दिसंबर से हो सकता है कि आपका शुरू हो सकता है, नहीं तो जनवरी भी आ सकता है। तो इस, इस वेबसाइट के जरिए आपको हर एक तरह की न्यू अपडेट मिल जाती है, आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। इस वेबसाइट को आप फॉलो कीजिए, हर एक तरह की न्यू अपडेट आपके सामने होगी। तो चलिए दोस्तों मैं अपने video को समाप्त करते हैं और मिलते हैं दोस्तों एक नए video नए ट्रिक के साथ।